दोस्तों यह है एक वायरलेस माइक जिसे मैंने अमेजन से मात्र 1099 रुपे में पचेज किया है तो आज हम लोग इस वायरलेस माइक का अन्बाक्सिं तथा छोटा मोटा रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि क्या यह वायरलेस माइक 1100 रुपे के काभिल है या फिल नहीं है चलिए परले में हम इस पैकेट को खोल लेते हैं देख़ी यह वायरलेस माइक यहां उपर में ही लिखा है के एट वायरलेस माइक इस माईक का प्रयोगा आप यालाइप द्दूर में इंटरवियों में ब्लॉग तथा शाड़ वीडियो बनाने में कर सकते हैं यदर हें आप अपने मोईल में प्लग करके इसे प्ले कर सकते हैं यानि रिगार्डिंग कर सकते हैं इसके लिए आपको किसी भी थर्ट पार्टी अप्लिकेशन की ज़रुत नहीं पड़ेगी इस माइक का रेंज है 20 मीटर हाला कि इसका हम बाद में टेस्टिंग करेंगे कि इसका हाला जाती है तो देखे हैं यह सटो यहेस्व वारिलेस माइक एक यह इसका रेसीवर जो कि सी टाइप है और यह इसका टास्मीटर यानि मा Speakakah यहां पर सी टाइप पोड़ दिया हुएह यहांनि इस माइक को आप सी टाइप चार्शर से चार्ज कर सकते हैं यहां पर एक इस receiver को on up करने की जरुवत नहीं पड़ती है और नहीं इस receiver को चार्ज करने की जरुवत पड़ती है जब आप इस receiver को अपने mobile में लगाएंगे तो आपके mobile से यह power receive करेगा मैं लगा कर दिखाता हूँ यह हमारा C type mobile इस receiver को यदि हम अपने mobile में लगाते हैं जैसे हम वाइल में लगाएंगे तो इस receiver के अंदर में एक rate करद की light ब्लिंग करेगी जब तक यह light ब्लिंग करेगी तो इसका मतलब है यह receiver transmitter से connected नहीं है यह transmitter यानि माइक देखिए on करने के लिए यहाँ पर switch दिया है इसे हमें 3 सेकेंड तक दबा के रखना है देखिए इस त चाल देते हैं तो देखिए यहाँ पर green और red color की light ब्लिंग कर रही है तो जब तक यह light ब्लिंग करेगी आप समझ चाहिए कि transmitter receiver के साथ connect नहीं हुआ है जैसे आप इस receiver को अपने मोईल में connect करेंगे तो यह transmitter receiver के साथ connect हो जाएगा देखिए जैसे हमने receiver को मोईल में connect किया यह यहां पर जो red और green color की light ब्लिंग कर रही थी अभी direct green color में light ज़ल रही है यानि यह transmitter receiver के साथ connect हो चुका है और यहां पर आप देखिए इस receiver में यह जो light ब्लिंग कर रही थी अभी लगातार red color में जल रही है यानि इस receiver के साथ यह transmitter connected है बस आपको इसमें कुछ नहीं करना है यदि आपके मॉवाइल का कैमरा इस माइक को सपोर्ट नहीं करता है तो सबसे अच्छा ये रहेगा कि आप अपने मॉवाइल में Open Camera अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लिजे और उसमें External माइक को स्रेट कर लिजे तब ये Wireless माइक 100% आपके मॉवाइल में काम करेगा इसे अपने मॉवाइल में कनेट कराने के लिए किसी भी Third Party अप्लिकेशन की जरुवत नहीं पड़ती है अब चलिए इस Wireless माइक का वाइस टेस्टिंग करते हैं और देखते हैं कि इस Wireless माइक का वाइस कैसा है वैसे मैंने एक बार पहले ही इसका टेस्टिंग कर लिया है इस Wireless माइक का वाइस बिल्कुर क्लियर है तो चलिए बिना देडिके इस Wireless माइक का वाइस टेस्टिंग कर लेते हैं हलो फ्रेंक्स तो आप देख रहे हैं सीमे में इलेक्ट्रोनिक जुगा तो इस वीडियो में हम आपको इस Wireless माइक्रोफोन का वाइस टेस्टिंग कराने वाले हैं तो जहां मेरे कॉलर में वह Wireless माइक्रोफोन लगा हुआ है तो इसमें मैं दो तीन बाइट करूँगा आप सुनिएगा कि उस पर ठक ठक का आवाज आ रहा है कि नहीं तो अभी हम कैमरा से 5 फिट की दूरी पर हैं अभी हम लगबग 15 फिट की दूरी पर चलते हैं दूरी पर हम जा रहे हैं 15 फिट की दूरी पर हम आ चुके हैं तो अब आप लोग बताईएगा कि कैमरा में आवाज आ रहा है वीडियो में आवाज आ रहा है या नहीं अब आपनों बताइए फ्रैन चालू करने के बाद अवास कैसा आ रहा है कि यह आ रहा है या नहीं अगर नहीं आ रहा होगा तो फिर भी बताइए अगर आपको यह माइक पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सिस्क्राइब कर दे बैल आइकन प्रेस करके और अगर यह माइक आपको पसंद आया है तो आप इसे खरिदना चाहते हैं तो हमारे वीडियो कि यह स्क्रिप्शन में जाएए वहां पर लिंक दिया हुआ है आप उस पर क्लिक केजिए वहां से इस माइक को खरिद लीजिए तो मिलते हैं आड़ी वीडियों में पत्पत्के siya is hani. sì, है लूमा ए गूमा टाँ को नहां हुआ है Böyle, कॉमा आपको व्यूना चे मता है यूमा पक्रिणियों कि प्यूमा थाह रह कूमा है आपको मैं नहां से वर महां से थंब हैं हुआ है।